सात शरीय काल जी सार्यानों स्वागत कर दियां मैं तो होड आपने चैनल मैंत विद सुमन प्रीत कौर ते मैं यां सुमन प्रीत कौर ते आज दी एस वीडियो दे विच असे करांगे सिक्स आशक अतिवरिटी स्काल देना रिलेटिर कुछ इंपोर्टन्ट एमसी क्यों जिमें कि तो अनुपता है तो अडिस लेवर्स दे विच लिख्या होया है 14th century onward history ए हिस्ट्री तो होड़े लई आज दी जो मैं वीडियो लेके हैं काफी ही जादा इंपोर्टन्ट होन वालिया क्योंकि एस वीडियो दे विच असे बहुत इंपोर्टन्ट MCQ करन वालिया सो वीडियो नू पुरेते आंदेनाल देखना ते एक भी MCQ नामिस करना क्योंकि आज दी ये वीडियो तो होड़े लई काफी ही helpful होन वालिया ता जादा टाइम वेस्ट ना कर दे होया सी आज दी ये वीडियो स्टार्ट कर देया जे करतो हानू वीडियो चंगी लगे ता प्लीस वीडियो नू लाइक कते शेयर जरूर कर देना Option No.1 सिखां दे सिखे सब्तों पहला किस ने जारी किते हाँ जी सिखां दे सिखे सब्तों पहला जारी किते सी बाबा बंदा सिंग बहादर जी ने Option No.B is the right answer Next question लक्षमन दास, लक्षमन देव अते मादो दास किस व्यक्ती दे वकरे वकरे ना हन The right answer is Option No.D. बाबा बंदा सिंग बहादर जी दे नाम लक्षमन दास, लक्षमन देव अते मादो दास Next question गुरु गोविन सिंग जी ने बंदा सिंग बहादर नू पंजाव कियों पे जिया Right answer is Option No.B. खाल सा पांथ दे दुशमना दा सफाया करन ली Next question बंदा सिंग बहादर ने औस मुगल सैना पती दा सफाया किता जेडा गुरु गोविन सिंग जी दे सपुत्तरां दी सही दीलाई जिम्मेवार सी औस सुबेदार दा नांदी नासी आजी के नाम सी? Right answer आजी Option No.B. बजीर खां बजीर खांदा अंत कितावा बाबा बंदा सिंग बहादर जी ने मुगल सैना पती सी है ते एनना ने गुरु गोविन सिंग जी दे सपुत्तरां दी सही दीलाई जिम्मेवार सी ठीके? Next question सिखादी महा अनसंस्था दाल खाल सादा संगठन किस ने किता? Right answer आजी Option No.B. बजीर खांदा बंदा नाम सादा संगठन किता जी? Next question दाल खाल सादा पर दा अनसैना पती किस नू चुने आगया? अंजी दाल खाल सादे पर दान सैना पती चुने गया? जस्सासिंघ आलूआ आलूवाल या डाल खाल सादे पर दान सैना पती जस्सासिंघ आलूवालिया नू चुने आणी आगयाई Next question बुडदल अते थरूनदल नामी दलांदा आगु कॉन सी? हांजी बुड़ा दल अते तुरूना दल नामी दलांदा आगुसी नवाव कपूर सिंग ओफ्शन नमबर बी जा राइट आंसर बुड़ा दल दे विच थोड़ी जादा उमर दे लोक ओंदे सीगे ठीके हांजी दल खाल सानू दोज़पा गांदे विच वंड देता आगया सीगा एक वुड़ा दल दे दूज़ा तुरूना दल एदे विच क्यों वंड देता आगया सीगा क्योंकि अलग लग विचार सीगे नौजवान ना दे ते ओल्ड परसन दे एस कारके फिरूना ने इन्नू दूट पार्स दे विच डिवाइड कार देता एक दे विच नौज़वान आगये ते दूसरे दे विच ओल्ड परसन ठीके एवी तुसी याद रखना नेक्स्ट पोर्शन है जी बंदा सिंग बहातर दा सब्तों पहला नाम की सी आँजी बंदा सिंग बहातर दा सब्तों पहला नाम सी लक्ष मन्दा सौफ्षन नम्बल डी जा राइट आंसर आँजी बंदा सिंग बहातर दा सब्तों पहला नाम जा फिर बच बंदा नाम की सी यता राइट आंसर होवेगा लक्षमन दास पर यत्थे जड़ा में तनू गोईशन करवाया बुड़ दल दे तुरूना दल वाला यह दे विच्च किया जड़े चाली साल तो उपर सिगे ठीके, ओन्ना नू बुड़ दल दे विच्च वांड़ दतता ग्यासी जड़े चाली साल तक दी उमर दे शिगे नौजवान ओना नू तुरूना दल दे विच्च वांड़ दतता ग्यासी हांजी, नेक्स्ट करदे यहांसी, चाली साल दी उमर तो उसी याद रखना बेरागी वननन तो बाद लक्षमन दास दा की नाम होया? हांजी, बेरागी वननन तो बाद लक्षमन दास दा नाम सी मादो दास बेरागी जेडा की जान की परशाद ने दित्ता सी, option number V is the right answer मादो दास ठीके, बेरागी वननन तो बाद जान की परशाद ने दित्ता सी गा गुरू जीनू सौरी, बाबा बंदा सिंग बहादर जी नू नेक्स्ट कोईशन है जी, बंदा सिंग बहादर दा जनम कदों होया? हांजी, बाबा बंदा सिंग बहादर जी दा जनम 1670 इस्वी दे विच्च होया सी option number C is the right answer next question, बंदा सिंग बहादर जी दे पिता दा की नाम सी? option number B is the right answer next question, मादो दास दा डेरा किस नदी दे कंडे तेसी? option number B is the right answer मादो दास बाबा बंदा सिंग बहादर जी दा विरागी बनन तो बाद दा नामा, ठेके? next question, गुरु जी ने बाबा बंदा सिंग बहादर नू किस तरा आपना सिक बनाया? option number C is the right answer next question, बाबा बंदा सिंग बहादर नू गुरु जी ने किनने तीर देके? option number D is the right answer next question, साही खजाना कित्थे लजाया? जारे हासी next question, साही खजाना दिल्ली दे विचे लजाया? जारे हासी next question, सरहांद दे फॉसदार दा की नाम सी? आजी सरहांद दे फॉसदार दा नाम सी बजीर खां option number C is the right answer next question, बंदा सिंग बहादर ने समाना उपर कदों हमला किता? आजी बंदा सिंग बहादर जी ने समाना दे उपर स्तारां सो नाम स्वी दे विचे हमला किता सी? next question, बंदा सिंग बहादर ने सरहांद उपर कदों हमला किता? आजी बंदा सिंग बहादर जी ने सरहांद उपर स्तारां सो दासी स्वी दे विचे हमला किता सी? option number D is the right answer next question बाबबंदा सिंग बहादर दा विरागता रनकारंतों बाद की नाम पया बाबबंदा सिंग बहादर जी ने विरागता रनकारंतों बाद नाम सीगा जान की परशाद ने दता सी नाम मादो दास option number C is the right answer next question लोग अड़ दी लड़ाई किस नाल हुई सी? आजी लोग अड़ दी जड़ी लड़ाई या एहे मुगला दी नाल हुई सी Option number C is the right answer Next question बंदा सिंग बहादर दे पुत्तर दा की नाम सी? आजी बंदा सिंग बहादर दे पुत्तर दा नाम सी अजे सिंग Option number B is the right answer Next question याजी बंदा सिंग बहादर दी मुगला नाल अंतिम लड़ाई केडी सी? आजी बंदा सिंग बहादर दी मुगला नाल अंतिम लड़ाई सी? गुर्दा सिंग बहादर दी मुगला नाल अंतिम लड़ाई केडी सी? गुर्दा सिंग बहादर दी मुगला नाल अंतिम लड़ाई केडी सी? गुर्दा सिंग बहादर दी मुगला नाल अंतिम लड़ाई केडी सी? गुर्दा सिंग बहादर नाल अंतिम लड़ाई दी मुगला नाल अंतिम लड़ाई केडी सी? गुर्दा सिंग बहादर नाल अंतिम लड़ाई केडी सी? गुर्दा सिंग बहादर नाल अंतिम लड़ाई केडी सी? किस ना हेट सिंग बहादर ने किस ना हेट सिंग जारी किते? गुर्दा सिंग बहादर नाल अंतिम लड़ाई केडी सी? गुर्दा सिंग बहादर नाल अंतिम लड़ाई केडी सी? गुर्दा सिंग बहादर नाल अंतिम बहादर नाल अंतिम बहादर नाल अंतिम लड़ाई केडी सी? अप्शन नबर E is the right answer नेक्स्ट अउस्ट पोईशन फुल्किया मिसल दे निता कौन सन? हाँ जी फुल्किया मिसल दे निता सन? चौधरी फाल सिंग, बाबा आला सिंग, अमर सिंग, ते साहिब सिंग हाँजी चौधरी फल सिंग एक संस्थापक से फुलकिया मिसल दे ते बाबा आला जी ने एक सहरत बसाया सिगा उसदा नाम तुसी कमेंट बॉक्स दे विच लिखोंगे ठीके आदगरांथ साहिवदा संकलन कदों ते किस ने किता अजी आदगरांथ साहिवदा संकलन कदों ते किस ने किता उमीद कर दियें कि इस कोशन दांसे तो डसारियां दाही सही होवेगा तो इस कोशन दा राइट आंसर है ओफ्शन नमबर है गुरु अरजन देव जी ने 1644 वी देविच आदगरांथ साहिवदा संकलन किता सी अच्छा तो इस तो इलाबा कोशन एवी आसक्दा कि आदगरांथ साहिवदा लिखिया किस ने या तो लिखिया ये पाई गुर्दास जी ने ठीके इता नुग कोर्शन एवी आ सकदा कि आद गरंथ साहिव दे पहले गरंथी कौन बने सी तब बब बुढ़ा जी बने सी ठीके इस तरह लगला कोर्शन सा जेड़े तुसी याद रखने या इंपोर्टेंड है नेक्स्ट कोर्शन है जी दसम गरंथ किन्या रचनामादा संगरे है राइट आंसर है जी ओफ्शन नमबर सी अठारा रचनामादा दसम गरंथ दे विच टोटल अठारा रचनामाने दसम गरंथ नू लिखिया किसने सी दसम गरांथदा सबंद केड़े गुरू नाल है ओफ्शन नबर B is the right answer पंजाव विच पगती लहर देशन स्थापक सन शिरी गुरू नानिक देव जी ओफ्शन नबर A is the right answer एस कोईशन नो ते आणचे रखना पगती लहर नेक्स्ट कोईशन इनना विचों दसम गरांथदा संकलन किसने किता हाँ जी दसम गरांथ लिखे है इस गालनो तुसी ते आणड़ना विच रखे के ही कोईशन नो टेंट करना ठीके दसम गरांथ ते आद गरांथ साइटेस फरका ठीके एस काई के पोईशन नो ते आणड़ना अटेंट करना कुण्फियोज नहीं होना ते एस दा राइट आंसर ए ओफ्शन नमबर C शुरी गुरु गोविन सिंग जी देनाल आजी गुरु गोविन सिंग जी ने दसम गरांथ दा संकलन कीता सी नेक्स्ट कोईशन सिखतरंदी ने किसने रखी सी हाजी सिखतरंदी ने रखी सी सिखादे पहले गुरु शुरी गुरु नानिक देव जी ने ओफ्शन नोमबर B is the right answer नेक्स्ट कोईशन कर देयांजी असी गुरु नानिक देव जी दा जनम कदो होया हाजी गुरु नानिक देव जी दा जनम पंदरा अपरेल चोदा सो नत्तर इस्वीनुं होया सी ओफ्शन नोमबर A is the right answer नेक्स्ट कोईशन गुरु नानिक देव जी दी माता दा की नासी हाजी गुरु नानिक देव जी दी माता दा नाम सी माता त्रिप्ता देवी जी ओफ्शन नोमबर C is the right answer एस्टो इलावा गुरु नानिक देव जी दी पैन दा नाम की सी गा बीबी नान की जी अते एस तो इलावातन कोर्शन एवी आसगदा है कि गुरु नानिक देव जी दे पिता जी दा की नाम सी ता पिता जी दा नाम सी महता कालू आजी next question असी कर देया गुरु नानिक देव जी ने किन्य साल दी उमर वेच मज़ां चराया हांजी right answer है option number D 12 साल गुरु नानिक देव जी ने 12 साल दी उमर दे विच्च मज्चा चराया सी next question गुरु नानिक देव जी दी वड़ी पैन दा की ना सी हांजी गुरु नानिक देव जी दी वड़ी पैन दा नाम सी B नान की option number A is the right answer Next question, गुरुनानिक देव जी ने किन्ने साल दी उमर विच जुने उपोन तो ना कर्दती सी Next question, गुरुनानिक देव जी नू जुने उपोन लाई कहन वाले पंडित दा नाम की सी? Option number D is the right answer Next question, गुरुनानिक देव जी ने पहली उदासी दे दो राण पूरव दिशा दे वाल लगए Option number C is the right answer Next question, गुरुनानिक देव जी ने केस नू नाल लेके पहली उदासी रमभी गुरुजी ने पाई मरदानिक देव जी ने पहली उदासी रमभी लेके हांजी गुरुजी ने सच्ची आर्ती दा उपदेश दिता सी जगन नाथ पुरी देवेच। ओप्शन नुबर A is the right answer. Next question, सिखदी कमाईदे 10 में हिसे नू जोता रमहित खर्च किता जान्दा है की कहन्दे या? सिखदी कमाईदे 10 में हिसे नू जोता रमहित खर्च किता जान्दा है और उसनू दसवंद कहन्दे या? ओप्शन नुबर B is the right answer. Next question, एमनाबाद दे हाकम ते एहलकार दा की नाम सी? आजी एमनाबाद दे हाकम ते एहलकार दा नाम सी मलक पागो। ओप्शन नुबर C is the right answer. Next question, सजन ठाग कित्थों दा रहन वाला सी? हाजी सजन ठाग ता लंबा दा रहन वाला सी? ओप्शन नुबर A is the right answer. Next question, गुरु नानिक देव जीनू ब्रहम पोज़दा सद्दा किसने पेज्या सी? राइट आन्सर है जी ओफ्शन नुबर B मलक पागोने। हाजी नेक्स्ट कोईशन पाई लालो की काम करदा सी? हाजी पाई लालो तर खान दा काम करदे सी? ओफ्शन नुबर A is the right answer. Next question, हर दुवार केस नदी दे कंडेते है? हाजी हर दुवार केडी नदी दे कंडेते या गंगा नदी दे? ओफ्शन नुबर D is the right answer. Next question है जी अचल बटाले योगिया नाल होई चर्चा केडी बाणी बेच दर्च है? हाजी अचल बटाले योगिया नाल होई चर्चा केडी बाणी दे विचे दर्चा सिद्ध गोस्ट दे विचे? ओफ्शन नुबर A is the right answer. Next question, गुरु जी ने जीवन दे आखरी किन्ने साल करतारपूर गुजारे? हाजी शिर्वी गुरु नानिक देव जीवन दे आपने यडे आखरी साला ओ किन्ने साल सी यडे करतारपूर दे विचे गुजारे या? ता राइट आंसर है जी ओफ्शन नुबर B, 18 साल. Next question है, गुरु नानिक देव जी कदों जोती जोत समा गई? हाजी गुरु नानिक देव जी पंदरा सो उन्ताली इस्वी दे विचे जोती जोत समा गई सी? ओफ्शन नुबर A is the right answer. Next question, गुरु नानिक देव जी ने लोकानू की उपदेश दित्ता? राइट आंसेर है, ओफ्शन नुबर B. ठीके, next question, गुरु नानिक देव जी ने कृतारपूर A के लोकानू की करंदा उपदेश दित्ता? हाजी गुरु नानिक देव जी ने कृतारपूर A के लोकानू हत्थी किरत करंदा उपदेश दित्ता? Option नुबर D is the right answer. Next question, की गुरु नानिक देव जी समाजस दारक सान? ओफ्शन नुबर A is the right answer. Next question, गुरु जी ने आखरी समे गुरद्धी केस नू सम्पी? हाजी गुरु जी ने आखरी समे गुरद्धी शरे गुरु अंगल देव जी नू सम्पी C. Option नुबर C is the right answer. नेक्स्ट कोईशिन, बारा माथ उखारी रचना हैं, हाजी बारा माथ उखारी किस दि रचना हैं? ओफशंन नम्बर C is the right answer नेक्स्ट कोईश्नãyजी, गुरु नानिक देवजी दे उत्तरादीकारी कौन सन? उफशंन नम्बर B is the right answer Next question is E. गुरु नानिक देव जी इनना मुगल समराटां विच्चों किस मुगल समराट दे सामकालीन सन्व? Option number A is the right answer बावर दे Next question गुरु नानिक देव जी ने दूजी उदासी किस दिशा बल कीती? हाँजी शिरी गुरु नानिक देव जी ने दूजी उदासी दक्खन दिशा बल कीती सी Next question किस गुरु साहिब दा जनम स्थान तलवंडी है जो की हुण पाकिस्तान दे विच्च है? तेस question दा राइट आंसर है जी Option number A शिरी गुरु नानिक देव जी दा Next question है हाँजी Next question है केडे गुरु साहिब ने जबजी साहिद दी रचना कीती? तेस question दा राइट आंसर है जी Option number B शिरी गुरु नानिक देव जी ने Next question आसादी वार दे रचना हार कौन हन? हाँजी आसादी वार किस दी रचना है? राइट आंसर है जी हाँजी बेर साहिब गुर्दवारा किते सेते सुल्तानपूर लोदी दे विच Option number C is the right answer Next question है पंजा साहिब दा दूजा ना की है? हाँजी पंजा साहिब दा दूजा नाम हसन अबदाल है Option number B is the right answer Next question है रब्बी ग्यान दी प्राप्ती गुरु नानक देव जी नू किते होई सी? हाँजी रब्बी ग्यान दी प्राप्ती शिरी गुरु नानक देव जी नू किते होई सी? सुल्तानपूर लोदी दे विच होई सी Option number B is the right answer Next question लंगर प्राथा दा अराम खिस ने किता सी? हाँजी लंगर प्राथा दा अराम शिरी गुरु नानक देव जी ने किते होई सी Optimus is the right answer Next question उदासी मतदी श्थापना किस ने किती सी? हाँजी उदासी मतदी श्थापना बाबा शिरी चान्द जी ने किती सी? Option number C is the right answer Next question गुरुनानिक देव जी ने कौल किनिया उदासियां कितियां गुरुनानिक देव जी दिया कौल किनिया उदासियां सान The right answer is the option number C, 4 Next question बाबर बानी वेच बाबर दे सिपाहियां दा पार्ती नागरी का उत्ते जबर जुलम दा वर्नन है ते बाबर बानी किस दी रचना है ते इस question ता right answer is the option number C शिरी गुरुनानिक देव जी दी Next question इनना विच्चों केडी बानी गुरुनानिक देव जी दी रचना नहीं है ता हाँजी इनना दे विच्चों option number C is the right answer जाप साहिव शिरी गुरुनानिक देव जी दी रचना नहीं है हाँजी जेडे भी इनना questions उन्हों पूरी तरह clear करना चौँदे ने जाँ फिर जिनना उन्हों कोई भी प्रॉब्लम मात है तो तुसी movie देखी हो नी है जिननने नहीं देखी हो देख लेना movie दा नाम नानिक साफ कीर जो तुसी YouTube पर सर्च करोंगे लगपक दो कांटे दिये है movie या ते एदे विच्च तो अनू जोडे सारे तोटे question में करवाया clear हो जानेगे पूरे पक्के ते नाल दीना तो अनू नमा कुछ भी देखाननों मिलूगा जेडा तो अनू नहीं पताए ते देखन दे नाल तो अनू शाइदे वीडियो दिविनी लोड़ पे होगी जे कर तुसी पहलान देख के ए वीडियो तो दवारा टेस्ट दोंगे ता हो सकता तो अनू पूरे दा पूराई क्लियर होजे हाँजी नेक्स्ट कोर्शन है मर्दाना केड़े गुरु साहिब दा सुर्दा लूसी हाँजी मर्दाना केड़े गुरु साहिब दा सुर्दा लूसी राइट आंसर है जी ओफ्शन नमबर सी शेरीक गुरु नानिक देव जीद दा Next Question ता एस गुरु नू तेलक जंजु दे रख्यक वजो जानेया जानाए त एस पोर्षन दा राइट आंसर अफ्शं नमबर बी शेरीक गुरु तेग बहादर जीद दा तेलक जल्झु दे नामना जानेया जानाए Next Question आजी सिखता रम्बेच मंजियाँ दा की उदेश सी हाँजी सिखता रम्देविच मंजियाँ दा उदेश ता आर्मिक उपदेश देन लई नेक्स्ट हाँजी ओफ्शन नम्बर A is question दा राइट आंसर गुरु अगदेव जी दा गुरु बननतो पहलां दा नाम की सी पाई लेहना जी ओफ्शन नम्बर A is the right आंसर नेक्स्ट कोईशन है जी गुरु मुखीनर बतोरे संतंतर लिपी वानता सबतों पहलां किस्तों प्रापत होई हाँ जी गुरु मुखी नू बतोरे स्तंतर लिपी मानता सबतों पहला गुरु नानक देवजीतों प्रापत होई सी next question हाँ जी इस question दा right answer option number B है ठीके गुरु मुखी नू बतोरे स्तंतर लिपी मानता सबतों पहला गुरु नानक देवजीतों ही प्रापत होई सी नेक्स्ट कोईशन करदिया ची असी लंगर दी मर्यादा दा मोड किसने बनने आजी लंगर दी मर्यादा दा मोल शरीघुरू नानिक देवजी ने ही बननी आसी ओफ्षन नबर B is the right answer पूरियां फसलान दी तवाही माच गई सी क्योंकि बावर कोल की सी ओसमें बावर पहला सासक सी जड़े कुले तोपपान सी जड़े आगदे बुरूद सी जड़े तवाही माच गई सी ते उथे कोश्मी नी होंता सी फिर गुरु नानक देव जी ने हत्थीं किरत करंदा उद देश दितता ते नाल दी नाल ही फिर जथे जित्थे गुरु नानक देव जी ने पैरत रया सी गा ते आप उस धी विजाई कित्ती सी ठीके जमीन दी ते उथे वस्तो बाद जदो खान पीनले लोकाउं कोले कोश्मी नी रयासी बाबर दे हमलेयां करके तो गुरु नानक देव जी ने उत्थे जाके लंगर दी प्रथा जड़ी चलाई सी जान लंगर दी प्रथा तो वैसे ज्यादा तरो शुरी गुरु आंगा देव जी नू मन्नेया जान दावा पर शुरू असल देविच गुरु नानक देव जी ने ही कित्ती सी इस टाइम तो इस कोशन ता एक वरो मूवी जुरूर देख लणा नानक साफ कीर ठीके जी आँची ते वीडियो तो अनू किस तरा दी लगी करपागार की कमेंट बॉक्स देविच जुरूर दास देना जेकरता अनू वीडियो चंगी लगी होवे ता प्लीस वीडियो नू लाइक ते शेर करना थैंक्स फार वाचिंग